आको का कलर कैसे चेंज करना यह हमने पिछले टुटरियल में देखा है नहीं देखा होगा वो वीडियो तो ज़रूर देख लेना आज हम देखने वाले की लीप्स का कलर कैसे चेंज करेंगे जो कि आपके स्क्रीन के उपर दिखाए दे रहा है इसका लीप्स का कलर कैसे बदलना किसी पर्सन का नहीं है फोटो का ओके तो ये वीडियो आपके लिए है मैं सतीश रियल टुटरियल चैनल में आप सब का स्वागत करता हूँ चलिए शुकरते हैं ये इंट्रेस्टिंग फोटोशॉप का टुटुरियल वीडियो में आगे बढ़ने से फ़ले मैं आपको बताओ दोस्तो अगर आप नयों में चैनल पर आप सेखना चाहते हैं एक्सल के टिप्स और चैनल पर आप सेखना चाहते हैं एक्सल के टिप्स और चैनल पर आपको करना होगा मेरा चैनल सब्सक्राइब और सब्सक्राइब क जो घंटी दिख रहे हैं उस पे भी क्लिक कीजिए ताकि जब भी मैं नया वीडियो डालू तो आपकी मोबाल की भी घंटी वजए जैसी कि मैंने आपको इंट्रोपाट में कहा कि आज हम सिखने वाले फोटोशॉप के अंदर लिप्स का कलर चेंज करना यहां पर आपको दिखाय दे रहा है एशुरया का फोटो मैंने लिया है और मैं चाहता हो कि इनके लिप्स का कलर चेंज मैं करूँ तो मैं कैसे करूँगा क्या टिप्स रहेंगे पहले तो मैं इसको जूम कर लूँगा और जूम कैसे करना है मैंने पितड्रोल ने ट्यूटरियल में बता दिया है, अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हो तो मैं आपको बताओ कि गन्टरॉल प्लस करके Photoshop में आप जुम कर सकते हैं, गन्टरोल प्लस, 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 जुम, प्लस अब आपको इन लिप्स को देखके कोई और याद ना आ जाए ओके तो फिलाल तो मैं आपको बताओ कि हमें लिप्स का कलर चेंज करने के लिए चाहिए एक लेयर लेकिन इसमें पहले से एक लेयर है जो कि मैंने आखो का कलर चेंज किया था पार्ट टू में वीडियो त क्या है कौन सा टूल लेना है वैसे अलग-अलग टूल्स हम यूज करने वाले है फिलाल तो हम इसका यूज करने वाले है पॉलिगोनल लैसो टूल इसका नाम याद रखिएगा पॉलिगोनल लैसो टूल एक स्टूड़न को मैंने पूछा इसका नाम पढ़ने के लिए बोल यहां पर देंगे, 3, 4, 2, ऐसे भी चलेगा, लगबग below 4 रहेगा तो भी ठीक है, अब करना क्या है, आपको यहां पर इस image को select कर लेना है, मैं click करूँगा, ध्यांस देखिया, यह polygonal lesson tool में काम क्या करता है, कैसे करना है, और कुछ चीज़े यहां पर याद रखनी है, मैं इसे हटाने के लिए delete button press करूँगा, अगर मैंने गलती से यहां पर click किया, इसे हटाने के लिए मैं delete button press करूँगा, यह backspace भी चलेगा, यहां पर आप click करोगे, तब आपको click करना है, कहां पर, lips के कोई भी एक border से start कीजिए, selection, कोई पर भी, यहां से start कीजिए, यहां से, और नज करना है, close click, और बीच में double click नहीं click करना है, यह double click mouse से गलती से नहीं होना चाहिए, अगर आपका mouse perfect या अच्छा नहीं है, तो फिर वहापे problem होने वाला है, अगर आपने double click किया, तो यह selection क्या होगा, मैं आपको दिखा देता हूँ, double click किया तो क्या होता है, यह इतना ही join हो करके आप यह point को हटा के पीछे जा सकते, delete button प्रेस कर सकते, आपको जो भी point चाहिए, उस point से आप start कर सकते, और आपको लगता है कि गलती से अंदर चला गया, या बाहर चला गया, ऐसा हो गया, तो आप delete button प्रेस कीजिए, वो points हटाने के लिए, delete या backspace दोनों में से एक, बहुत लंबे-लंबे ऐसा line खिचते हैं, नहीं, बहुत नजदीक के point क्लिक करने हैं, ताकि ओ line आपको को मिले, shape मिले, मैंने अभी यहाँ पे right corner में, लंबे-लंबे point लेते हैं, लेकिन left corner में, अभी जहाँ पे select कर रहा हूँ, आप बहुत चोटे-चोटे click कर रहा हूँ है, और बहुत नजदीक-नजदीक क्लिक करके call मैं वहाँ पे define कर रहा हूँ, चलिए जहाँ पे selection स्टार्ट किया तो वहाँ पे double click कीजिए, last में, तो यहाँ पे थोड़ा सा उपर की तरफ दिखाए दे रहा है और यहाँ पे proper हो चुका है, चलिए ठीक है, आपको exact selection polygonal lasso tool से न और आप excited हो जानने के लिए आप करेंगे क्या आगे, lips को तो select कर लिया, अब आप समझ गये होंगे, अगर आपने part 2 का video देखा है, जिसमें मैंने बता था कि color यहाँ से select कीजिए, color select कीजिए, यहाँ पे click करने के बाद color select कीजिए, जो color आपको अच्छा लगता है, alt delete button press इसने तो पान खाया, ऐसा लग रहा है, ओके, तो यहाँ पे alt delete से color देखे कैसे फिल हो चुका है, control D, remove selection, alt delete fill color, control D, remove selection, control 0, feet on screen, यह shortcut कीजिए मैं हमेशा हर एक tutorial में बताते जा रहा हूँ, ताकि आपके यह बाइड हो जाए, उसके बाद यहाँ पे layer में, अगर आप देखें options मिल रहा है आपको दोस्तो, opacity पता रहेगा न, opacity, तो opacity कम कीजिएगा, and then you will find out something, oh yeah, look at our own image, क्या दिखाई दे रहा है, आपको जितना लग रहा है, अच्छा उतना आप रख सकते हैं, lips का color आप जादा करना चाहते हैं, जादा कीजिए, जादा जादा इतना मत कीजिए, ठी यहां से आप उसे hide और show कर सकते हैं, तो किसी भी image की उपर, lips का color कैसे apply करना है, आप समझ गये होंगे, यह एक layer है, जिसके जरी हम इसे hide और show कर रहे हैं, layer की उपर रखेंगे, तो हमारी original image वैसे रहती है, इसलिए layer की उपर हम effect देते हैं, last layer में, जो layer 1 था, last video में layer, tutorial part 2 में eyes की उपर color कैसे apply करना देखा था, और यहां पर हमने देखा था, lips की उपर, मतलब यहां पर हमने देखा है, lips की उपर color कैसे apply करना है, कैसे head और show हो रहा है, तो यह दोनों भी tutorial आपको अच्छे लगे होंगे, यह उम्मीद करता हो, हमारी हमेशा यह कोशिश रहेगी कि आप आपको हम expert बना दे और real tutorial हम आपके लिए लेकर आए, तो आज की चीज इंट्रेस्टिंग लगी होगी, वैसे ही चीज इंट्रेस्टिंग थी, मतलब lips का color change करना, ओके, तो यह इंट्रेस्टिंग लगी होगी, तो बस थमसब दीजिए वीडियो को like तो किया होगा, share के साथ और comment section में जरूर लिखे कैसा था वीडियो, साथी में मेरा learn more channel है, जो कि आपको जरूर विजिट करना चाहिए, जहां पर बिलेंगे amazing computer tips and tricks, जो कि आपको जरूर सीखने चाहिए, learn more channel जो कि आपको screen के उपर दिखाई दे रहा है दोस्तों, और मेरी website है learn more india.in, जो ए में में झाल ए कि ए र मोई, ए जो कि ए ड है। वाहिए, जयुआ से बाए़।